कभी आपने सोचा है कि हर चार साल बाद फरवरी में एक दिन ज्यादा क्यूं होता है? फरवरी 2024 में 29 दिन है बिल्कुल वैसा ही जैसे 2020 में था फिर अब 2028 में ऐसा ही होगा लेकिन आखिर क्यों होता है क्यों हम एक ही दिन एड़ करते हैं वो भी चार साल में तो चलिए इस लीपियर के साइन्स को समझते हैं तो सबसे पहले ये समझते हैं कि साल क्या होता है हम हर साल नया साल मनाते हैं आखिर क्यों दरसल जमीन यानि हमारी प्रित्वी सूरज के चारो तरफ चक्कर लगाती है और ये चक्कर तक्रीबं 300 पैसर दिन में पूरा होता है इसलिए हम हर एक साल को तक्रीबं 365 दिन काउंट करते हैं और ये जैसे ही पूरा होता है फिर नया साल शुरू हो जाता है और सबसे अहम बात हमें सर्दी या गर्मी उनहीं महीनों में नजर आती हैं जिस महीने में पिछले साल थे लेकिन असल में पृत्वी को सूरज का चक्र लगाने में एग्जेक्ट 365 दिन नहीं लगते बलकि 365 दिन और एक चौथाई दिन लगता है मतलब 365 दिन और लगभग 6 गंटे अगर देखा जाए तो 365 दिन के मुकाबले 6 गंटे कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन हर 4 साल बाद यही 6 गंटे मिलकर 24 गंटे बना लेते हैं और 24 गंटे पूरे दिन के बराबर होता है अब यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि अगर यह एक्स्ट्रा दिन एड़ ना किया जाए तो यही एक्स्ट्रा दिन सिर्फ 100 सालों में एक महीने के बराबर हो जाएगा और मौसम उन महीनों में नहीं आएंगे जिस महीने में हर साल आते हैं इसकी वज़़से खासकर खेती पर बहुत बड़ा असर पड़ सकता है इसी वज़़से हर चार साल में एक दिन एड़ कर दिया जाता है लेकिन एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग बात और है जैसा कि हमने देखा हर चार साल पे हम एक लीपियर आड़ करते हैं तो जैसे 1692 लीपियर है 1696 लीपियर है तो अगला लीपियर 1700 होना चाहिए लेकिन 1700 का क कालेंडर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये लीपियर नहीं है फिर 1704 में लीपियर है उसी तरह 1800 लीपियर नहीं था और फिर 1900 भी लीपियर नहीं था लेकिन 2000 लीपियर है अब आप सोच रहे होंगे ये क्या दिमाग की बत्ति गुल कर रहे है तो चलिए इसको भी स साल 365 दिन 5 घंटे 48 मिनट और 45 सेकंड का होता है यानि एक्स्ट्रा 6 घंटे में 11 मिनट और 15 सेकंड कम होता है इस 11 मिनट के एक्स्ट्रा होने की वज़़से हर 4 साल में हमारा कैलेंडर तक्रीबन 11 मिनट आगे चला जाता है इसकी वज़़से हर 100 साल में हमारा कैलेंडर लग बग बग 18 घंटे आगे चला जाता है और फिर हमें हर 100 साल में ये 18 घंटे हटाने के लिए एक लीपियर हटाना पड़ता है इसलिए हमें एक दम accurate calendar मिलता है ये थोड़ा confusing है आपको अगर एक बार में समझ में नहीं आता तो फिर से pause करके समझ सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सब्सक्राइब करें और अगला वीडियो कौन से टॉपिक पर हो आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं शुक्तिया